देखो हम एक क्वेश्चन करें, जैसे मान लो हमें एक नेचुरल नंबर एन दिया गया है ऐसे, टू की पावर थ्री, थ्री की पावर फोर, फाइव की पावर सेवन, ऐसे नेचुरल नंबर हमें एक दिया गया, ठीक। मतलब देखो ये क्या है, टू थ्री फाइव, एक्चुअली ये प्राइम नंबर्स होते हैं। टू थ्री फाइव क्या होते हैं बोलो, प्राइम नंबर्स। तो हमने क्या किया, अपने नेचुरल नंबर्स को प्राइम की पावर्स में लिखा। जैसे हो सकता है नंबर ऐसे ना दिया जाए, मान लो नंबर ऐसे दिया जाए, मान लो आपको नंबर दिया जाए चौबीस सौ, अब इसे आप प्राइम की पावर में लिख सकते हो कैसे, टू से डिवाइड करो बारह सौ, फिर टू से डिवाइड करो क्या होगा बोलो छः सौ, फिर टू से डिवाइड करो तो क्या होगा तीन सौ, फिर टू से डिवाइड करो तो एक सौ पचास, अब तीन से डिवाइड करो तो फिर पचास, टू से डिवाइड किया फिर सेवेंटी फाइव, है ना, तीन से डिवाइड किया ट्वेंटी फाइव, फाइव से डिवाइड किया फाइव, देखो ऐसे। इसका मतलब चौबीस सौ को आप लिख सकते हो। देखो टू कितनी बार आया, वन टू थ्री फोर और फाइव, तो टू की पावर फाइव, है ना। देखो कितना आया, टू की पावर फाइव। थ्री कितनी बार आया, देखो टू टाइम्स आया, तो थ्री की पावर टू, और देखो फाइव कितनी बार आया, टू टाइम्स आया, तो फाइव की पावर टू। तो देखो चौबीस सौ मान लो जैसे नंबर ऐसे दिया जाए या ऐसे दिया जाए, अगर ऐसे दिया जाएगा तो ऐसे लिख लोगे इसको, प्राइम की पावर्स में नंबर को लिखना है, है ना। तो नंबर को हम, अब ये तरीका होता है कि हम किसी भी नंबर को प्राइम की पावर्स में लिख सकते हैं। पहले टू से डिवाइड, फिर टू से डिवाइड हो गया, फिर थ्री से डिवाइड, है ना, थ्री से डिवाइड हो गया, है ना। इस तरह से हम आगे इसको देखो कर सकते। एक सेकेंड, थ्री से डिवाइड किया तो पचास आया, टू से डिवाइड किया सॉरी तो पच्चीस आया, पच्चीस, है ना। फिर फाइव से डिवाइड किया तो फाइव आया, फिर वन आया, ऐसे, है ना, ऐसे हुआ, ठीक है। टू से डिवाइड किया बारह सौ, छः सौ, तीन सौ, टू से डिवाइड किया एक सौ पचास, थ्री से डिवाइड किया पचास, टू से डिवाइड किया ट्वेंटी फाइव, हाँ तो ये क्या हुआ बोलो, एक दो तीन चार पाँच, तो टू की पावर फाइव, थ्री की पावर वन और फाइव की पावर टू। देखो चौबीस सौ को हम ऐसे लिख सकते हैं। तो अगर कोई नंबर हमें दिया जाए जो प्राइम की पावर्स में है तो ठीक है, और अगर प्राइम की पावर में नहीं है तो उसे हम प्राइम की पावर में लिख सकते हैं, ध्यान दो। अब देखो क्या हुआ, जैसे हमने प्राइम की पावर में लिखा, अब हमसे कहा जाए कि इसके ऑल पॉसिबल, है ना, नंबर ऑफ फैक्टर्स बताइए, मतलब इसके सारे पॉसिबल फैक्टर्स बताइए, सारे पॉसिबल फैक्टर। देखो क्या होता है, जैसे अब फैक्टर्स कैसे निकालते हैं, देखो जैसे हम एक टू ले लें और एक थ्री ले लें तो वो इसका फैक्टर होगा। मान लो हम एक थ्री ले लें, एक फाइव ले लें, वो इसका एक फैक्टर होगा। मान लो हम टू की पावर टू ले लें, थ्री की पावर थ्री ले लें, फाइव की पावर टू ले लें, वो भी इसका एक फैक्टर होगा। मान लो हम टू की पावर थ्री ले लें, थ्री की पावर फोर, फाइव, मतलब सभी को ले लें, वो भी इसका एक फैक्टर होगा। और किसी को भी ना लें, मतलब टू की पावर जीरो ले लें, थ्री की पावर जीरो, फाइव की पावर जीरो, मतलब किसी को भी नहीं लिया, मतलब वन, तो देखो वन इसका एक फैक्टर है, वन भी इसका एक फैक्टर है। तो मतलब नंबर ऑफ फैक्टर का मतलब ये देखो तीन चीजें एक जैसी हैं। देखो क्या है, देखो टू टू टू, ये देखो चार चीजें एक जैसी हैं और देखो ये सात चीजें, सॉरी हाँ सात चीजें एक जैसी, एक दो तीन चार पाँच छः सात। देखो तीन चीजें एक जैसी हैं, चार चीजें एक जैसी हैं और सात चीजें देखो एक जैसी हैं। तो अब हमें नंबर ऑफ पॉसिबल फैक्टर निकालने हैं। इसका मतलब देखो ये हुआ कि इनमें से आप किसी को भी लें या ना लें, तो तीन चीजें एक जैसी ले या ना लें, तो देखो three plus one four cases, चार चीजें एक जैसी हैं, है ना। अब इनमें से आप एक को भी ले सकते हैं, दो को भी, तीन को भी, चारों को भी, तो कितना हो गया बोलो फोर प्लस वन। और देखो ये सात चीजें एक जैसी हैं, इसमें से एक को ले सकते हैं, दो को ले सकते हैं, तीन को, सात, तो किसी को भी ना लें, तो सेवन प्लस वन, ध्यान दो, है ना। तो तीन चीजें एक जैसी हैं, ले या ना लें, थ्री प्लस वन। चार चीजें एक जैसी हैं, ले ना लें, फोर प्लस वन। सात चीजें एक जैसी, ले ना ना लें, तो क्या हुआ बोलो four into five into eight. तो ये हमारे सारे फैक्टर्स हो गए, सारे के सारे पॉसिबल फैक्टर्स। क्योंकि देखो हम एक दो ले लें, दो को दो बार ले लें, दो को तीन बार ले लें, या कोई भी तीन ले लें, कोई भी तीन ना लें, है ना, चारों के चारों तीन ले लें, मतलब ये चीजें एक जैसी, ये एक जैसी या एक जैसी, इसमें से किसी को लें या ना लें, मतलब या तो जीरो लें या वन लें या टू लें या थ्री ले लें। अब ये चीजें भी या तो जीरो लें या वन लें या टू लें या थ्री लें या फोर ले लें, यहाँ पर भी तो वो हमको पॉसिबल फैक्टर देगा। तो अभी जो हमने पिछला क्वेश्चन किया था वही ये क्वेश्चन है। तो देखो ये हमारे सारे के सारे पॉसिबल फैक्टर्स हो गए, ये हमारे क्वेश्चन का आंसर हो गया, ऑल पॉसिबल फैक्टर्स। देखो अब जैसे मान लो हमसे वो ये कहे, अब देखो जो आपने फैक्टर्स लिया है इनमें एक फैक्टर वो भी शामिल है जिसमें आपने सबको ले लिया होगा, क्योंकि अगर सबको ले लिया तो ये नंबर खुद ले लिया, और नंबर खुद ले लिया तो वो भी अपने आप का फैक्टर हो गया। अगर हमने सभी को ले लिया मतलब सबको ले लिया, सबको ले लिया मतलब नंबर खुद शामिल है, और नंबर खुद शामिल है तो वो अपने आप का फैक्टर है। और एक केस वो जिसमें हमने किसी को नहीं लिया, अगर किसी को नहीं लिया तो मतलब हमने वन को लिया, तो वन भी इसका एक फैक्टर है। तो इसमें ये नंबर खुद भी शामिल है और वन भी शामिल है, ध्यान दो।
ठीक, अब मान लो अगर हम कहें कि all possible factors, all possible factors excluding, excluding 1 and n, मतलब जो पॉसिबल फैक्टर है उनमें 1 नहीं चाहिए और एन नहीं चाहिए, तो क्या करेंगे, ये जो आंसर आया है, ये जो आंसर आया ना 4 इंटू फाइव इंटू एट, इस पूरे आंसर में से 2 निकाल देंगे, क्योंकि एक फैक्टर 1 और एक एन, 1 भी इसमें है और एन भी इसमें, ये दो फैक्टर ऐसे हैं जो इसमें हैं और वो हमें चाहिए नहीं, तो 1 और एन दोनों को निकाल देंगे, ध्यान दो। ठीक, मान लो सवाल ऐसा कहें ऑल पॉसिबल इवन फैक्टर्स, मान लो कहे कि हमें इवन फैक्टर्स चाहिए, तो इवन फैक्टर का मतलब अब 2 कम से कम एक बार आए, तो 2 कम से कम एक बार आए तो इसके करस्पॉन्डिंग हो गया 3, और 3 वाला क्या हो गया बोलो 4 प्लस 1, और देखो ये वाला क्या हो गया 7 plus 1। All possible even factors, तो इवन फैक्टर का मतलब ये हो गया कि 2 कम से कम एक बार लेना है, तो 2 को एक बार लें या दो बार लें या तीन बार लें, 3 केसेस, 3 के करस्पॉन्डिंग 5 केसेस और 5 के करस्पॉन्डिंग देखो ये 8 केसेस, तो ऑल पॉसिबल इवन फैक्टर्स है ना। इवन फैक्टर का मतलब 2 या तो एक बार आए या दो बार आए या 2 तीन बार आए, तो ऑल पॉसिबल देखो ये इवन फैक्टर्स हमारे बन गए, ध्यान दो। ठीक है, अच्छा अब देखो है ना, ऑल पॉसिबल इवन फैक्टर्स हो गए। ठीक है, तो अब देखो जैसे मान लो वो हमसे ऐसा कहे कि अब इसमें बहुत से सवाल बन सकते हैं। ठीक है, देखो मान लो वो हमसे कहे ये कि ऑल पॉसिबल फैक्टर्स, है ना, ऑल पॉसिबल, है ना, मान लो वो हमसे कहे ऑल पॉसिबल ऑड फैक्टर्स, मान लो ऑड फैक्टर्स कहे। अब ऑड फैक्टर्स कहे, इसका मतलब ये हुआ कि आपको 2 लेना ही नहीं है, कोई भी 2 नहीं चाहिए, इनमें से किसी को लो या ना लो, ये सब देखो ऑड नंबर है। जब odd number odd number multiply होंगे तो आंसर ऑड ही आएगा।
तो सारे के सारे ऑड पॉसिबल फैक्टर चाहिए। तो इसका मतलब टू एक बार भी नहीं आना चाहिए, तो टू के करस्पॉन्डिंग वन और थ्री के करस्पॉन्डिंग फोर प्लस वन और फाइव के करस्पॉन्डिंग सेवन प्लस वन, कोई दिक्कत नहीं है। तो फाइव इंटू एट है ना, क्योंकि हमें कोई भी टू नहीं चाहिए तो टू के करस्पॉन्डिंग हम वन को लेंगे, वन को कोई भी टू नहीं चाहिए। और थ्री के करस्पॉन्डिंग फोर प्लस वन और फाइव के करस्पॉन्डिंग क्या हो गया बोलो सेवन प्लस वन। तो ये हमारा आंसर कितना हो गया बोलो forty, all possible odd factors, है ना। ठीक है, देखो जैसे ये आंसर क्या था, ये था three into five into eight, एक सौ बीस आंसर था। और ये आंसर क्या था, एक सौ साठ आंसर था। ठीक, तो ये टोटल पॉसिबल फैक्टर थे, उसमें से इवन फैक्टर को निकाल दोगे तब भी ऑड फैक्टर्स आ जाएंगे जो चाहिए थे। ऐसा भी कर सकते हैं, टोटल पॉसिबल फैक्टर्स में से इवन फैक्टर एक सौ बीस निकाल दोगे तो अपने आप ही ऑड पॉसिबल फैक्टर आ जाएंगे, ध्यान दो। ठीक, देखो अब जैसे मान लो वो हमसे क्वेश्चन ये कहे कि ऐसे फैक्टर्स चाहिए है ना जो टेन से डिवाइड हो, ऑल फैक्टर्स डिविजिबल बाय टेन, ऐसे फैक्टर चाहिए जो टेन से डिवाइड हो। अब देखो ऐसे फैक्टर चाहिए जो टेन से डिवाइड हो, मतलब कम से कम दो को एक बार और पांच को एक बार आना चाहिए। जैसे मान लो टू इंटू फाइव ले लिया, या टू स्क्वायर इंटू फाइव ले लिया, या टू इंटू फाइव स्क्वायर ले लिया, या two cube into five square ले लिया, तो जितने भी फैक्टर देखो दिख रहे हैं ये सब दस से डिवाइड होंगे, ध्यान देना। हम्म? तो हमें दस से डिवाइड होने वाले फैक्टर्स चाहिए। तो इसका मतलब देखो ये हुआ कि ये जो टू है ये कम से कम एक लेना है, तो इसके करस्पॉन्डिंग थ्री, टू के करस्पॉन्डिंग जो थ्री प्लस वन करते थे ना, अब वो टू कम से कम एक चाहिए ही चाहिए, तो थ्री, थ्री लो या ना लो फर्क नहीं पड़ेगा, फोर प्लस वन, ये सात चीजें हैं, इनमें कम से कम एक चाहिए तो सेवन, तो क्या हुआ three into five into seven, ये हमारे क्वेश्चन का आंसर हो गया। All factors divisible by ten, ऐसे फैक्टर जो दस से डिवाइड हो, तो इनके करस्पॉन्डिंग कम से कम एक लेना है तो थ्री, इसमें से लो या ना लो तो फोर प्लस वन, इनमें से भी कम से कम एक चाहिए तो सेवन। तो ये वो फैक्टर्स हो गए जो दस से डिवाइड होंगे। ठीक, अब देखो ऐसे बहुत से सवाल हम बना सकते हैं, ठीक है, ऐसे नए नए और भी कई सारे क्वेश्चंस यहां पर बन जाएंगे। अब देखो एक क्वेश्चन इसमें ये होता है, जैसे वो कहता है कि सारे फैक्टर्स का सम बताइए। जैसे एक क्वेश्चन वो इसमें ऐसा कहता है कि find sum of all possible factors, मतलब जो हमारे पॉसिबल फैक्टर्स हैं उनका सम बताइए। जितने हमारे पॉसिबल फैक्टर्स हैं उन सबका सम बताइए। देखो अब क्या करते हैं, अब इसका तरीका देखो ये होता है, जैसे टू की पावर ज़ीरो, टू की पावर वन, टू की पावर टू, टू की पावर थ्री, एक ब्रैकेट। देखो थ्री की पावर ज़ीरो, थ्री की पावर वन, थ्री की पावर टू, थ्री की पावर थ्री, थ्री की पावर फोर। फिर देखो फाइव की पावर ज़ीरो, फाइव की पावर वन, फाइव की पावर टू और फाइव की पावर सेवन। ऐसा करने से हमें सारे फैक्टर्स का सम मिल जाएगा। देखो उसकी वजह क्या है, जैसे मान लो आपके पास तीन चीज़ें हैं, A one plus B one plus C one और A two plus B two plus C two और A three plus B three plus C three. मान लो तीन चीज़ें, इनको मल्टीप्लाई करो तो मल्टीप्लाई जब करोगे तो क्या क्या आएगा, एक टर्म ये आएगा A one A two A three, एक टर्म ये आएगा ए वन ए टू और बी थ्री, फिर एक टर्म देखो ये भी आएगा ए वन और ए टू और सी थ्री, फिर देखो एक टर्म ये भी आएगा B one A two A three, फिर एक टर्म देखो ये भी आएगा B one C two B three, फिर देखो एक टर्म ये भी आएगा C one A two A three. मतलब हर टर्म में एक टर्म यहाँ का होगा, एक यहाँ का होगा, एक यहाँ का होगा। हर टर्म में एक यहाँ का होगा, एक यहाँ का होगा, एक यहाँ का होगा। हर एक टर्म में एक यहाँ का होगा, एक यहाँ का, ऐसे करके टर्म आएंगे। तो देखो जब तुम इन सबको सम करोगे, जैसे मान लो अब तुमने अगर इन सबको मल्टीप्लाई किया, तो अगर इन सबको मल्टीप्लाई किया तो क्या होगा, एक टर्म यहाँ से आएगा, एक कोई भी यहाँ से आएगा और एक कोई भी यहाँ से आएगा, ऐसे। फिर एक कोई यहाँ से आएगा, एक कोई यहाँ से आएगा और एक कोई यहाँ से आएगा, ऐसे। फिर एक टर्म कोई यहाँ से आएगा, एक टर्म कोई यहाँ से आएगा, एक कोई यहाँ से आएगा। तो क्या हुआ, ये सारे के सारे क्या हैं, ये सारे फैक्टर्स ही तो हैं उसके। देखो ये सारे क्या हैं, ये सारे उसके फैक्टर्स ही तो हैं। तो इन्हीं फैक्टर का ही तो हमें सम चाहिए और वो देखो इसमें आ रहा है। तो ये तरीका होता है सारे पॉसिबल फैक्टर्स के सम को निकालने का। मतलब फैक्टर नहीं चाहिए, फैक्टर का सम चाहिए। तो ये मेथड ध्यान रखो। अब देखो इसे आगे कैसे सिंप्लीफाई करना, एक्चुअली जीपी से जोड़ना है।
देखो जैसे डायरेक्ट भी जोड़ सकते हैं। अब ऐसे मान लो ये है one plus two plus four plus eight, ये देखो one plus three plus nine plus twenty seven plus eighty one, है ना। अब देखो ये ज़्यादा है तो इसको जीपी से जोड़ लो, फाइव की पावर जीरो, फाइव की पावर वन, फाइव की पावर टू, फाइव की पावर सेवन, तो one plus five plus five square five की पावर सेवन, तो क्या होगा ए वन माइनस आर की power n upon one minus r, तो ए हो गया वन, आर, आर कितना हो गया फाइव, और कितने टर्म है बोलो eight upon one minus five, तो क्या बचा फाइव की power eight minus one upon four. देखो ये इसका सम बचा। तो हम जीपी से भी सम करके लिख सकते हैं, नहीं तो डायरेक्ट करेंगे तो लंबा हो जाएगा, है ना। देखो क्या है ना, ये एक एक्चुअली ये एक ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन है। देखो इसका कॉमन रेशियो सेम है, है ना, ये वन, ये फाइव, ये फाइव स्क्वायर, ये फाइव सेवन, देखो ये एक जीपी है। तो जीपी का सम क्या होता है ए वन माइनस आर की power n upon one minus r, A का मतलब फर्स्ट टर्म, आर का मतलब common ratio five, N, N का मतलब number of term, number of term कितने एट, तो वन माइनस फाइव की power eight upon one minus five, तो देखो माइनस फोर बचा, तो क्या बचा फाइव की power eight minus one upon four, तो देखो जीपी का सम आ गया। अब इन सबको सिंप्लीफाई करेंगे तो हमें सारे के सारे फैक्टर्स का सम मिल जाएगा, ध्यान दो। मतलब देखो जैसे इस क्वेश्चन को अगर हम जनरलाइज करें, इसको लिखो जल्दी से, इस क्वेश्चन को देखो अगर हम जनरलाइज करें तो जैसे मान लो अगर हमारे पास ऐसा क्वेश्चन है, मान लो क्वेश्चन ये है कि एक नंबर n दिया है, P1 की पावर अल्फा वन, P2 की पावर अल्फा टू से लेके PK की पावर अल्फा के, मतलब P1, P2, P3, PK ये सब प्राइम नंबर्स हैं, दिया गया। अब क्वेश्चन ये है कि find number of all possible factors, सारे के सारे पॉसिबल फैक्टर्स बताइए। तो क्या होगा देखो ये अल्फा वन चीजें हैं तो अल्फा वन प्लस वन, इनमें से किसी को लो ना लो, ये अल्फा टू चीजें हैं तो alpha two plus one up to alpha k plus one, ऐसे हम एक फार्मूला बना सकते हैं सारे पॉसिबल फैक्टर्स। अब जो पॉसिबल फैक्टर्स आप ले रहे हो इसमें वन भी शामिल है और एन भी शामिल है, ध्यान रखना। अच्छा फिर देखो जैसे हमसे कहा जाए कि sum of all possible factors, sum of all possible factors, तो जैसे ये किया था देखो क्या P1 की पावर जीरो, P1 की पावर वन, से लेकर के पी वन की power alpha one. Second case देखो, पी टू की पावर जीरो, पी टू की पावर वन और पी टू की पावर अल्फा टू। इस तरीके से देखो पी के की पावर जीरो, पी के की पावर वन और पी के की पावर अल्फा के, ऐसे करके देखो ये, ये sum of all possible factors. अब देखो जैसे इसमें कॉन्सेप्ट और भी आता है, वो देखो ये कि जैसे मान लो हम इसको दो दो फैक्टर्स में ब्रेक करें। जैसे मान लो अगर हमारे पास एक नंबर है, मान लो एक नंबर ले लें हम two into three into five, ये नंबर ले लें मान लो हम। अब हम इसको दो दो फैक्टर में ब्रेक करें। देखो जैसे एक फैक्टर ले लें टू इंटू थ्री और एक ले लें फाइव, एक फैक्टर ले लें टू और एक ले लें थ्री इंटू फाइव। देखो जैसे दो दो फैक्टर में ब्रेक किया और ऐसे ब्रेक किया कि ये दोनों एक दूसरे के को प्राइम है। को प्राइम का मतलब इन दोनों में कुछ भी कॉमन नहीं है। देखो जैसे n को दो फैक्टर में तोड़ा, एक फैक्टर सिक्स एक फाइव, लेकिन ये दोनों फैक्टर एक दूसरे के को प्राइम है, मतलब इन दोनों में कुछ भी कॉमन नहीं है। अब देखो ऐसा भी कर सकते हैं, एक फाइव ले लिया, एक टू इंटू थ्री ले लिया, है ना। ऐसा भी कर सकते हैं, एक वन ले लिया और एक two into three into five ले लिया, ऐसा भी कर सकते हैं। मतलब वन के अलावा कोई और फैक्टर कॉमन नहीं है, दो को प्राइम। को प्राइम का मतलब ऐसे मान लो मैंने कहा थ्री और सेवन आपस में को प्राइम है, इन दोनों में कुछ भी कॉमन फैक्टर नहीं है एक्सपेक्ट वन, वन के अलावा। मान लो थ्री और फोर ये दोनों एक दूसरे के को प्राइम है। हाँ जैसे फाइव और टेन ये को प्राइम नहीं है क्योंकि देखो इनमें फाइव कॉमन है दोनों में, ठीक है। तो जैसे हम किसी भी अपने नंबर को दो दो फैक्टर में तोड़ें और ऐसे तोड़ें कि वो दोनों एक दूसरे के को प्राइम हो। देखो जैसे इसी में कहा जाए number of ways of dividing n into two factors, है ना, n को दो फैक्टर्स में डिवाइड किया गया, है ना, such that they are co-prime to each other। मतलब n को दो दो फैक्टरों में तोड़ा गया और ऐसे तोड़ा गया कि वो दोनों फैक्टर एक दूसरे के को प्राइम है। तो देखो इसका पॉसिबल वे क्या होगा, इसका होगा ये alpha one plus one alpha two plus one, है ना। देखो ध्यान दो, सॉरी, है ना। इसका होगा टू की पावर के माइनस वन, है ना, टू की पावर के माइनस वन। एन को दो फैक्टर में डिवाइड किया गया और ऐसे डिवाइड किया गया कि वो दोनों एक दूसरे के को प्राइम हैं। के क्या है? के मतलब कितने प्राइम नंबर हैं। देखो जैसे इसमें के प्राइम नंबर है तो टू की पावर के माइनस वन। अच्छा, इसी में ऐसे कहा जाए कि number of ways of dividing n, number of ways of dividing n into two factors, बस ऐसा कहा जाए कि दो फैक्टर्स में डिवाइड करना है, वो एक दूसरे के को प्राइम है या नहीं इससे मतलब नहीं, दो फैक्टर में डिवाइड करना। तो देखो इसका तरीका ये होता है, alpha one plus one, alpha two plus one, जो सारे के सारे पॉसिबल फैक्टर हैं, है ना, ये उसी को टू से डिवाइड कर दो, टू से डिवाइड कर दिया, है ना। और अब ऐसे कई बार क्या होगा कि जरूरी नहीं है कि ऊपर का नंबर टू से डिवाइड ही हो जाए। जैसे मान लो ये पूरा ऑड आ जाए, ये भी ऑड आ जाए, ये भी ऑड आ जाए, ये पूरा नंबर ऑड कब आ जाएगा? जब अल्फा वन इवन होगा, अल्फा टू इवन होगा और ये भी इवन होगा। मान लो अल्फा वन भी इवन है, अल्फा टू भी इवन है, अल्फा के भी इवन है, तो अगर ये भी इवन, ये भी सब इवन है, तो ऊपर के सारी संख्याएँ क्या हो जाएँगी? ऑड। तो उनको टू से डिवाइड करना पॉसिबल नहीं है। तो ऐसे केस में क्या करेंगे हम, अल्फा वन प्लस लेंगे, अल्फा टू प्लस वन लेंगे और dash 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 alpha K plus one लेंगे और प्लस वन करके टू से डिवाइड करेंगे, ध्यान दो, है ना। अगर ये टू से डिवाइड करना संभव नहीं हुआ तब, अगर टू से डिवाइड करना इसका पॉसिबल हुआ तब तो ऐसे करेंगे, और अगर इसका टू से डिवीजन पॉसिबल नहीं हुआ तो पूरे में प्लस वन करके टू से डिवाइड करेंगे। तो ये क्या होगा, एन को दो फैक्टर में तोड़ने का मेथड, वो एक दूसरे के को प्राइम है या नहीं, बस दो फैक्टर में तोड़ना है। इसमें क्या है, दो ऐसे फैक्टर में तोड़ना है कि जिससे वो एक दूसरे के को प्राइम हो। अब ये फार्मूले कहाँ से आए, ये, ये, ये बताऊँगा मैं आपको, अभी पहले लिखो इसको। हालाँकि ये आईआईटी पूछेगा, इसके चांसेस बहुत रेयर हैं। ये कॉन्सेप्ट आईआईटी पूछेगा, इसके चांसेस रेयर हैं, हालाँकि पूछने को पूछ भी सकता है, क्योंकि इसके पीछे क्या लॉजिक है, ये फार्मूले कहाँ से आए, ये मैं आपको समझाऊँगा। इसको भी लिखो जरा ध्यान से, ठीक है। देखो अब जैसे एक क्वेश्चन देखो इसमें यह होता है कि number of natural numbers lesser equal to n that are co-prime to n, मतलब n से छोटे नेचुरल नंबर चाहिए, n से छोटे या बराबर नेचुरल नंबर चाहिए, n मतलब ये, और ऐसे चाहिए जो n के ही को प्राइम हो, मतलब उनमें और n में कोई कॉमन फैक्टर ना हो, है ना। n से छोटे ऐसे नेचुरल नंबर चाहिए जो कि n के को प्राइम हो, मतलब उनमें और n में कोई कॉमन फैक्टर ना हो। देखो उसका तरीका क्या होगा, n bracket में one minus one by P one, second में one minus one by P two और लास्ट में one minus one by P K. तो ये एक फार्मूला है जिससे हमें वो सारे नेचुरल नंबर मिलेंगे जो कि n से छोटे हैं और को प्राइम है। ध्यान दो, n का मतलब ये वैल्यू पूरी रखेंगे, one minus one by P one, one minus one by P two and so on one minus one by P K. इस बात को ध्यान दो, है ना। तो ये हमें कॉन्सेप्ट सारे ध्यान रखने हैं। हालांकि ये, ये, ये या ये, ये आईआईटी पूछेगा, इसके चांसेस बहुत रेयर हैं। आईआईटी ने ऐसा सवाल कहीं पूछा नहीं आज तक, तो लेकिन फिर भी ऐसे सवाल आपको मिलेंगे इधर उधर किताबों में या पैकेज वगैरह में, तो आप आसानी से उनको कर पाएंगे। तो ये कुछ फार्मूले हैं जो कि दिमाग से उतरते रहेंगे हमारे। हालांकि अब ये सब फार्मूले दिमाग में रखना आसान नहीं होता, ये आप आज रखोगे छः महीने उतर सकते, तो परेशान मत हो, ये कोई इतनी इंपॉर्टेंट चीज़ें नहीं है। मतलब आईआईटी इनमें से पूछेगा, इसके चांसेस बहुत रेयर हैं, लेकिन किताबों किताबों में सवाल दिए होते हैं, इसलिए इनको पढ़ना और सीखना जरूरी है। लिखो सब बच्चे ध्यान से, है ना। इन दोनों में चॉइस है, अगर ऐसा पॉसिबल हुआ तो ठीक है, और ना पॉसिबल हुआ तो प्लस वन करके टू से डिवाइड कर देंगे, ठीक है। इस बात को यहां पर लिख लो।